नमस्कार। मेरा कुछ टॉपिक था कि छोटी शुरुआत से बड़े सपने कैसे पूरे किए जाते हैं। सो थोड़ी सी एक कहानी के पे मैं लेके चलूँगा आप सभी लोगों को कि एक सिक्योरिटी इंचार्ज का, एक सिक्योरिटी इंचार्ज जिसकी सैलरी तीन हज़ार है, उनकी धर्मपत्नी एक स्कूल चलाती हैं जिसमें मतलब किराए के घर में छः सात लोगों का गांव में एक स्कूल चल रहा है। वो भी इसलिए कर रहे हैं कि वो अपने बच्चों का जीवन यापन कर पाएँ, और वो माता पिता मेरे थे। मैं अभी बीस साल का हूँ। उस लोअर मिडिल क्लास फैमिली से आज से चार साल बाद देखा जाए तो पाँच एम एल एस, तीन एम पीस और दो कैबिनेट मिनिस्टर के social media and political campaign run करने वाले, हर एक नीश में, जितने भी नीश है, एस्ट्रोलॉजी, आपके रियल एस्टेट, ई कॉमर्स, सब टॉप नीश में जो काम कर रहे हैं उनके लिए कैंपेन्स रन करने वाले, वो कैंपेन्स हम लोग रन कर रहे हैं। नमस्कार, मेरा नाम Aryan Tripathi है, मेरी उम्र बीस साल है, मैं सेकेंड ईयर ड्रॉप आउट हूँ और मैंने भी एक वो लिया था, मतलब एलॉन मस्क से बहुत इंस्पायर हो गया था। तो इलेवेंथ क्लास, इलेवेंथ क्लास में बढ़िया ए आई वे आई बहुत आने वाला है, इंडिया में कार नहीं है अभी, तो ए आई लूँगा। तो ट्वेल्थ क्लास में मैंने भी ए आई लिया, सॉरी ट्वेल्थ क्लास में नहीं लिया, मैंने college में ए आई लिया, ए I am L. हम लोग गए और वहाँ पे जब टीचर्स से बात करी, टीचर्स देखे तो यहाँ पे तो कुछ और ही चल रहा था, एलॉन मस्क तो नहीं बन रहा था। अब थोड़ा पीछे आते हैं। हर एक, मतलब जैसे आप लोगों ने सुना होगा इंजीनियर्स कुछ भी कर सकते हैं, वैसे YouTubers भी कुछ भी कर सकते हैं। फिफ्थ क्लास जब मेरे यूट्यूब करियर की स्टार्टिंग हुई, टेक बहुत चल रहा था, तो मैंने टेक्निकल वीडियोस बनाना चालू करे और इतना क्रेज़ हो गया था कि मैंने 300 वीडियोस रेगुलर अपलोड करे हैं, एक के बाद एक के बाद एक के बाद मैं अपलोड कर दिया करता था। कुछ नहीं करना रहता था, टेक न्यूज़ सर्च करी और उसी को रीड करके वीडियो डाल दिया करता था। कुछ नया फ़ोन आया, उसकी फ़ोटोज़ ली और फ़ोटोज़ में क्या अच्छा है क्या गंदा है दूसरे की वीडियो देख के सेम बोल दिया। ये पूरी 300 वीडियोस अपलोड करने के बाद भैया के सत्तर अस्सी रुपये पर डे बनते थे, मेरे 300 वीडियो अपलोड करने के बाद साढ़े छः सौ रुपये बने थे। नहीं, वाह वाली कोई भी बात नहीं थी। यूट्यूब से फिर पता चल गया कि यहाँ से तो कुछ नहीं होना है, बट यहाँ से स्किल्स बहुत सारी आ गई थी। आप में से कितने लोग पैसे कमाना चाहते हैं?
आप में से सिंगल पर्सन भी पैसे कोई भी नहीं कमाना चाहता। आप सब लोग फीलिंग लेना चाहते हैं पैसों की। अब आपके पास पैसे हैं, दस लाख रुपए हैं, बट आप खर्च नहीं कर सकते, उनको रखो साइड में, कुछ वैल्यू है उनकी। आपको फीलिंग लेनी है एक अच्छे कपड़ों की, अच्छी कार की, जो भी आपको एक फीलिंग करनी है। तो जब आपको सक्सेसफुल होना है तो आपको आपकी फीलिंग्स अटैच करनी पड़ती हैं। तो क्योंकि एक ब्राह्मण फैमिली में बॉर्न हुए हैं, तो बचपन से स्पिरिचुअल रहे हैं, रामायण भगवत गीता घर में यही, मतलब मेरे को आज तक ऐसा दिन नहीं हुआ है कि घर में एक दो घंटे पूजा नहीं हो रही हो। स्कूल का टिफिन लेट हो रहा है क्योंकि मम्मी पूजा कर रही हैं, तो मैंने कहा ये कैसी पूजा है, बट वो अब पता चली चलती है। सो, यूट्यूब से बहुत सारी स्किल सीखी, वीडियो एडिटिंग सीखी, ग्राफिक डिजाइनिंग सीखी, और यहाँ पे पता चल गया कि जब पैसे नहीं हैं, धीरे धीरे करके मैं फ्रीलांसिंग में उतर गया। सैटरडे संडे मैं वीडियो शूट करने जाया करता था, मंडे टू फ्राइडे मैं उसको एडिट किया करता था, जब जाके मुझे दो सौ रुपये एक वीडियो के मिलते थे, शूटिंग प्लस एडिटिंग। वहाँ से मेरे फ्रीलांसिंग करियर की स्टार्ट होती है। और उस टाइम मेरा सपना था एक पाँच हज़ार की बढ़िया सी जॉब मिल जाए वीडियो एडिटिंग की, सेट है ज़िंदगी। छः सौ रुपये अभी है। तो जब भी मुझे वो दो सौ रुपये मिलते थे तो मैं बीस रुपये की हाफ प्लेट मंचूरियन खाता था, एक स्प्राइट लेता था छोटी वाली, और वो मेरे लिए सेंस ऑफ Achievement था, वाह मज़ा आया। फिर उसके बाद धीरे धीरे ये सब चीज़ चालू होती है, बहुत सारी चीज़ें अलग अलग ट्राई करते हैं, एफिलिएट मार्केटिंग ट्राई करता हूँ, फिर ब्लॉगिंग ट्राई करता हूँ, बहुत सारे आर्टिकल्स डालते हैं, बट किसी में भी कुछ सक्सेस मिलती नहीं है। इलेवेंथ क्लास में मैं भगवान को अपना पार्टनर बनाता हूँ, भगवान जी जो भी मिलेगा दस परसेंट आपका, बाकी मेरा। और अब क्योंकि इतना डिजिटली जितनी चीज़ें थी सब में मैं जा चुका था, तो यूट्यूब कैश काउ करके एक चीज़ रहती है जहाँ पे आप वीडियोस बनाते हो। उस टाइम इतना कॉपीराइट का मोनेटाइजेशन इतनी स्ट्रिक्ट नहीं थी, तो उसमें सिंपल रहता था, आपको वीडियोस उठानी है, कंपाइलेशन बनाना है, पाँच मिनट का, आठ मिनट का, आठ मिनट से ज़्यादा में पैसे अच्छे मिलते थे, तो आठ मिनट दो सेकंड तक टच करना रहता था। वो टच करा और यूट्यूब कंपाइलेशन जी टी ए फाइव का मेरा चैनल अच्छा सा ग्रो हो गया। रात को एक ईमेल आता है कि I want to buy your channel, और उस टाइम ये बहुत कॉमन हो चुका था, सबके चैनल हैक हो रहे थे, वो सब बाय या फिर डील का बोलते थे, फिर एक लिंक भेजते थे, चैनल हैक हो जाता था। तो मेरे को लगा हैं टेक ऑप्टिमाइज़र को बताएंगे, हम तो टेक की वीडियोस बनाते। तो मैंने कहा, मैंने रिप्लाई कर दिया ओके नाइन हंड्रेड डॉलर्स। उसने बोला send me your PayPal ID. रात के बारह एक बज रहे हैं ये।
मैं भेजता हूँ अपनी पेपाल आईडी, मेरी पेपाल आईडी बन चुकी थी, पिताजी के नाम पे बनी थी। जो स्टॉक में होता क्या है कि जो स्टॉक दिया मैंने ये सब चीज़ उधर भी बताई, बट उनने कट कर दिया। तो मैंने बोला नौ सौ डॉलर कमाए और फिर बीच में जो भी था उनने कट कर दिया और डायरेक्ट बोल, अब मैं बोल रहा हूँ कि चार पाँच लाख रुपए मेरे पास आ चुके थे, तो कमेंट आ रहा है ये नौ सौ डॉलर पाँच लाख कैसे होते हैं। तो जस्ट वापस आते हैं। सो, मैंने नाइन हंड्रेड डॉलर्स उसको भेज दिया कि ओके नाइन हंड्रेड डॉलर्स, ये मेरी पेपाल आईडी पिताजी के नाम पे थी, और वो पैसे आ जाते हैं। और मैं रात को, भाई क्या गजब हैकर है, ईमेल आ रहा है और पैसे भी आ रहे हैं, पूरा पेपाल का ऐप खोल रहा हूँ, पैसे दिख रहे हैं और मेरे को विश्वास ही नहीं हो रहा। तो मैं सब चीज़ चेक कर ले रहा हूँ, क्या ईमेल आईडी के बाद में पेपाल डॉट कॉम लिखा हुआ है? <laughs> लिखा हुआ था, पैसे आ गए। मैंने उसको चैनल का एक्सेस देता हूँ और वहाँ से मेरी फर्स्ट अर्निंग की शुरुआत होती है, फर्स्ट एक अच्छी अर्निंग की शुरुआत होती है। अब क्योंकि उस टाइम लॉकडाउन, लॉकडाउन से बहुत पहले की बात है, उस टाइम मैं विवेक बिंद्रा जी को बहुत देखता था। Up sell, down sell, cross sell, पूरा Business एमबीए मैंने, वो वाला एमबीए तो नहीं करा था, घर बैठे वीडियो वाला एमबीए कर लिया था। तो मैंने ईमेल कर दिया कि आपकी वीडियो कौन एडिट करेगा, अप सेल वाला मेरा Business माइंड चला। तो उन्होंने बोला आप ही कर दिया करना, तो कित आप आ, कितने चार्ज करेंगे? इंग्लिश में कन्वर्सेशन चल रही है, यूएस ने खरीदा, ठीक है। तो मैं फिफ्टी डॉलर लिखता हूँ, वो कहता है नहीं थर्टी डॉलर। मैंने कहा deal done, thirty dollar deal done. अब धीरे धीरे, क्योंकि अब मेरे कुछ दोस्त, क्योंकि वीडियो एडिटिंग का उस टाइम सबको ही चढ़ गया था, सब लोग यूट्यूबर्स बन रहे थे, तो कोई दो चार जो दोस्त थे उन लोगों को मैंने कर लिया कि भाई मैं तुम्हें हर वीडियो के दो सौ रुपये दूंगा। और यहाँ पे था मैं एंटरप्रेन्योर, तीस डॉलर आने, दो सौ रुपये देने, कुछ दो हज़ार रुपये करीब आने थे, दो हज़ार इक्कीस सौ रुपये, उसमें टैक्स वैक्स बहुत सारी चीज़ें पेपाल से हटता था, और दो सौ रुपये हमारे एंटरप्रेन्योरशिप के करियर की स्टार्टिंग हो गई थी। सो, यहाँ पे चालू होता है, मैं वीडियो एडिटिंग करता हूँ, बट सबसे बड़ा अब एक क्वेश्चन निकल के आता है, वो ये निकल के आता है कि ये मुझे जो पैसे दे रहा है नौ सौ डॉलर, तीस डॉलर, कभी कभार एडवांस में दे दिया करता था दस वीडियो के, ये पैसे कहाँ से कमा रहा है? तो उससे चैट पे बात हुई, उसने बोला ड्रॉप शिपिंग करता हूँ। अब बाय चांस उसको अपना कोर्स अपडेट करना था, मैं था वीडियो एडिटर, इंग्लिश अपनी बहुत कमज़ोर। अभी भैया एक क्वेश्चन पूछ रहे थे, बहुत अच्छी इंग्लिश में पूछ रहे थे, तो मैं लेता हूँ कि हाँ मैं एडिट कर लूँगा, रिजेक्शन नहीं लेता हूँ, उसका पूरा कोर्स इंग्लिश में रहता है, बट सीखेंगे कुछ ना कुछ तो होगा। मैं पूरा कोर्स ले लेता हूँ, एडिट करता हूँ, बहुत सारी चीज़ें सीखता हूँ। उसमें वो सिंपल सा बताता है, ड्रॉप शिपिंग में कुछ नहीं करना, अली एक्सप्रेस पे जाना है, एक अच्छा प्रोडक्ट ढूंढना है, उसकी वेबसाइट बनानी है और इन्फ्लुएंसर्स को पैसे देके आपको पैसे कमाने हैं, सिंपल। और डेली का वो जितने पैसे डालता है उसका डबल कर लेता है। कितना अच्छा लग रहा है, मेरे को भी बहुत अच्छा लगा।
मैंने भी करा। मेरे पास दो तीन लाख रुपए आ चुके थे, मैंने पूरे के पूरे जितने थे दस हज़ार रुपये बचे होंगे, सबके सब मैंने इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग के लिए, कोई मीम पेजेस रहते थे, मीम जार करके है, मीम बाजार करके है, कोई नौ सौ डॉलर चार्ज कर रहा है, कोई पाँच सौ डॉलर चार्ज कर रहा है, मैंने सबको पे कर दिया और कैंपेन लगा दिया। और भगवान जी से मैं बोल रहा हूँ, और सपने पूरे देख चुके हैं क्योंकि कोर्स एडिट करा है, उसके पैसे डबल हो रहे हैं। आज सौ रुपये लगाता था, दो सौ रुपये हो रहे हैं, तो मैंने दो लाख रुपये कमाए, अब चार लाख रुपये होंगे, फिर एक और दिन चार लाख लगाऊंगा, फिर वो आठ लाख होंगे। ये मेरा घर आ रहा है, ये मेरी कार आ रही है, और यहाँ पे हम बहुत एक्साइटेड, अब इतना एक्साइटेड कि रात को नींद नहीं आ रही है, क्योंकि वहाँ पे रात को कैंपेन लगते थे, यूएस टाइम जोन में चलें, और पूरा दिन निकल जाता है, सिर्फ एक सेल आती है उन्नीस डॉलर की। इलेवेंथ क्लास का बच्चा दो तीन लाख रुपए लगा चुका है, अब उसके पास आगे का कुछ रास्ता नहीं है, जो थोड़े मोटे सपने थे सब चले गए हुए हैं। मैंने कहा भगवान जी परसेंटेज ज़्यादा लेना था तो बताते, इतना लॉस नहीं कराना था। सो, ये निकलता है, अब गुस्से की आग भर जाती है कि कैसे हुआ लॉस, तो क्या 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 ऑप्शन है, अब कैसे ड्रॉप शिपिंग होती है। तो फिर यूट्यूब से जर्नी चालू होती है, फेसबुक एड्स में सीखना चालू करता हूँ, बहुत सारे लोगों की वीडियो देखता हूँ। और उस टाइम अब पैसे बचे ही नहीं थे, वो दस दस हज़ार रुपये भी इधर उधर कहीं ना कहीं चले गए हैं। तो बिन चलते थे पहले, अब बंद हो चुके हैं। तो फेसबुक का बिन आपको टेलीग्राम पे मिल जाता था, दस डॉलर का, पाँच डॉलर का, एक तरह से इलीगल रहता है, ठीक है, वो हमने लिया। वो दस डॉलर के मैंने यूएस में ऐड लगा दिए। एक लेगी थी, वो लेगी मैं सेल कर रहा था ड्रॉप शिपिंग में, और उसका ऑर्डर आ जाता है। चार सौ रुपये की कॉस्ट पे मेरा दो हज़ार रुपये का प्रोडक्ट बिक जाता है और तीन सौ रुपये उसकी कॉस्ट थी। तो अब मेरे पास प्रॉफिट फाइनली एक उम्मीद दिखी कि कैसे पैसे कमाने हैं। अब धीरे धीरे अब जो पैसे आए उससे मैं खुद पैसे लगाने लग जाता हूँ। ड्रॉप शिपिंग बहुत अच्छी चलने लग जाती है। फिर मैं नया Business चालू करता हूँ, ड्रॉप शिपिंग स्टोर बेचने का, क्योंकि अब मेरे पास पैसे आ चुके थे। तो सबसे पहले क्या लेते हैं, आईफोन, मैकबुक, ये मैंने लिया, उसकी फ़ोटो खींची, इंस्टाग्राम स्टोरी पे लगाई। तो बाकी दोस्त लोग फुल इन्फ्लुएंस, ये पैसे कैसे कमाता है। तो अब सबका रिप्लाई आता था तो मैं उनको बताता था ड्रॉप शिपिंग Business करो। तो अगर मेरा तीन लाख डॉलर का हुआ रहता था, थ्री हंड्रेड की का अगर मेरा रेवेन्यू हुआ करता था, तो मैं हाफ प्राइस में या फिर सेम प्राइस में जितना रेवेन्यू हुआ उतनी ही प्राइस में बेच दिया करता था। तो इससे मैंने एक अच्छा पैसा कमाया। अब क्योंकि यूएस और कनाडा में अगर आपने ऐड चला दी, वहाँ पे परचेज कर रहे हो, तो इंडिया में तो आप इजीली सेल कर सकते हो। यहाँ की ऑडियंस को आप इजीली, एक क्योंकि टिकट साइज़ भी बहुत कम रहता है, थोड़े ऐड वहाँ से तो बहुत सस्ते हैं। सो यहाँ पे अब मैं लेके आता हूँ, ये पूरी जब जर्नी चल रही तो मैं एनालाइज कर रहा हूँ अपनी पूरी जर्नी को कि किस तरीके से पैसे बनाए जा रहे हैं, किस तरीके से ये पूरी चीज़ काम कर रही है। सो यूट्यूब जर्नी पे मैं बैठा हूँ, ध्यान से सोच रहा हूँ यूट्यूब कैसे पैसे कमा रहा है।
या फिर एक YouTuber कैसे पैसे कमा रहा है। सो मैं वीडियो बना रहा हूँ, यूट्यूब 45% चार्ज कर रहा है, मेरे को 65 या 55% दे रहा है, और एक ब्रांड है जो इन दोनों को पैसे देने के बाद, प्रोडक्ट को भी देने के बाद, प्रोडक्ट के शिपिंग चार्ज को देने के बाद भी प्रॉफिट कर ले रहा है, वो अपने सैलरी भी दे पा रहा है। तो एक प्रोडक्ट आपको चाहिए, अगर आपको एक बहुत अच्छा पैसा कमाना है तो आपको प्रोडक्ट चाहिए। अब दो टाइप के प्रोडक्ट होते हैं, एक सर्विस बेस्ड प्रोडक्ट होता है, एक एक्चुअल प्रोडक्ट होता है जो फिजिकल रहता है। अब आपको फिजिकल प्रोडक्ट अगर Business चालू करना है तो आपको पैसा बहुत लगता है, आपको एक दुकान लगेगी, दुकान का सिक्योरिटी डिपॉजिट, आप बल्क में सामान मंगाओगे जब आपको सस्ता पड़ेगा, सो उतने पैसे तो नहीं है। सो या तो एक डिजिटल प्रोडक्ट हो जाए या तो एक सर्विस प्रोडक्ट हो जाए। सो मैं डिजिटल प्रोडक्ट से चालू करता हूँ क्योंकि मेरे को फेसबुक एड्स बहुत अच्छे आ चुके थे। सो इंडिया में मैं लेके आता हूँ फेसबुक एड्स कोर्स और उसी के मैं फेसबुक एड्स रन कर देता हूँ। अब लॉकडाउन का टाइम लग चुका था और मैंने ऐड बनाया था कि लॉकडाउन में मैंने कैसे पैसे कमाए और मैंने एक्चुअल पूरा प्रूफ दिखाया कि ड्रॉप शिपिंग से मैं ऐसे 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 पैसे कमा रहा था। अब वो एक अच्छा चलता है और मैंने डोमेन लिया था Adymize. अब लोगों को ये लगता है कि मैं एक advertising agency हूँ जो फेसबुक एड्स भी चला रहे हैं, तो वहां से मेरे पास इनडायरेक्ट क्लाइंट आने लग जाते हैं। तो कभी कभार आप लोग सोचते हैं कि मैं ये करूंगा वो करूंगा, बट ये टोटली डिफरेंट हो जाता है। आप सोचते हैं कि आप एक कोर्स बेचेंगे, बट वहां से मेरे सर्विस बेस्ड Business की स्टार्टिंग होती है। फर्स्ट क्लाइंट आता है कि आप मेरे एड्स चलाएंगे, हम बोलते हैं बिल्कुल। तो अपॉर्चुनिटी आती गई। सबसे पहले मैंने पच्चीस हज़ार रुपये चार्ज करे, दूसरा क्लाइंट आया मैंने चालीस हज़ार करे। थर्ड क्लाइंट हमारे पास रियल एस्टेट के आए, फरीदाबाद का ग्रुप था। अब जब वो आए तो उनने बोला कि आप एड्स चला लेंगे, तो हमने बोला मैं सच्चा इंसान हूँ, मैंने बोला अभी तक तो नहीं चलाएं, चला सकते हैं। नहीं नहीं आप चला लेंगे, आप कितना चार्ज करते हैं? तो मैंने बोला थोड़े से एक्सपेंसिव है हम। मेरे को तीस चालीस हज़ार रुपये एक्सपेंसिव लगता था। हर महीने आ रहा है, दो क्लाइंट हो गए थे, हर महीने चालीस हज़ार पचास हज़ार रुपये आ रहे हैं। और मैं था, मेरा दोस्त रविंद्र था, अनुज था, हम तीन लोग मिलके पूरा काम कर रहे हैं। तो कुछ खर्चा तो है नहीं, घर बैठे बस लैपटॉप के आगे मीटिंग खोलनी थी, फ्री का पैसा आ रहा था, पूरी प्रॉफिटेबिलिटी। सर्विस बेस्ड Business में यही फ़ायदा रहता है कि आप जितना भी आप करते हैं आपके प्रॉफिट मार्जिन जो रहता है वो सबसे ज़्यादा रहता है। प्रोडक्ट में फॉर एग्जांपल ई के दस हज़ार का है तो मुश्किल से मार्जिन जो है दस परसेंट का है, पाँच परसेंट का है रिटेलर के पास। तो मैं, वो कहता है आप कितना चार्ज करेंगे मीटिंग में ही, एक्सपेंसिव तो हैं आप। तो मैं बोलता हूँ फिफ्टी थाउजेंड। और मैं बिल्कुल डरे डरे में बोला हूँ, इतना तो मेरा अभी कर रहा हूँ, मैं एक से बोलने वाला हूँ। मैंने कहा नेगोशिएट कराएगा, ओके आप आपकी यूपीआई आईडी बताइए।
वाह, यूपीआई आईडी बताई और मीटिंग में ही पैसा आ गया। तो पहली ऐसी मीटिंग जो मीटिंग करते करते मुझे पैसा आ जाता है, वो आ जाता है। फिर मैं समझ गया कि सर्विस बेस में जितना पैसा है वो कहीं भी नहीं है। तो सर्विस में ही हम लोग बहुत अच्छे से केटर कर लेते हैं। मैं जो मेरे कोर्स के ऐड चला रहा था मैं उसको और डबल अप कर देता हूँ, क्योंकि मेरे को लीड्स आ रही थी उससे। मेरा सर्विस बेस्ड Business वहाँ से ग्रो होने लग गया। जितने मैं एड्स चलाता था, कोर्स से जो पैसा आ रहा है वो आ रहा है, प्लस मेरे पास क्लाइंट्स भी आ रहे हैं जो हाई टिकट क्लाइंट्स हैं। तो इस तरीके से हम लोग स्टार्ट करते हैं। 2021 में याहू की India's best Facebook advertising agency बन जाते हैं। फिर और समझ में आता है कि भैया ये तो सर्विस हो गया, अब सर्विस में लिमिटेशंस है, बहुत सारी लिमिटेशंस रहती हैं। किस तरह की लिमिटेशंस? आपके पास टीम मेंबर, अब मैं लिमिटेड क्लाइंट ले सकता हूँ, पाँच क्लाइंट, दस क्लाइंट, बट प्रोडक्ट अगर मेरे पास सौ माइक है तो मैं सौ लोगों को बेच दूंगा और भी माइक मंगा सकता हूँ। तो लेबर मेरे को बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए या फिर टीम मेरे को बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए। सो क्यों ना एक प्रोडक्ट बनाया जाए। जब हम Learnmize की शुरुआत करते हैं हमारे एडटेक वेंचर की, जहाँ पे हम ऑनलाइन Digital Marketing सिखाते हैं, अब वो ऑफलाइन भी आ चुके हैं, हमारे ऑफलाइन सात सेंटर्स है। बट इस पूरी जर्नी को कंपाइल किया जाए तो लर्निंग क्या कह रही हैं उस पर आता हूँ, क्योंकि आप स्टोरी तो बहुत सुनेंगे और उससे कुछ सीख नहीं पाएंगे। एक सबसे बड़ी लर्निंग थी मेरी स्पिरिचुअलिटी की। हम लोग जो ह्यूमन बीइंग है, हम लोगों को दोषारोपण की आदत है। पढ़ाई क्यों नहीं कर पाए? कुछ ना कुछ एक रीज़न होगा, मम्मी टीवी चला रही थी, हम कुछ कर रहे थे। सो, हमारे नेचर बना हुआ है। तो जब हम लोग भगवान की बहुत ज़्यादा पूजा कर रहे रहते हैं ना, तो हम पूरा इंक्लाइंड हो जाते हैं, भगवान मेरा काम तो करवाएंगे ही। और ये पूरा का पूरा गेम सक्सेस का सबकॉन्शियस माइंड का है। आप कितने अच्छे से आपके विजन को सोच लेते हो कि ये तो पूरा हो गई, और जब आप किसी से जुड़ चुके हो, किसी पे आस छोड़ दी है, तो अब वो करवाएंगे। तो आप आपका हंड्रेड परसेंट देने लगते हो, आपको कोई फेलियर का कुछ सोचना बंद कर देते हो। मतलब फेलियर तो होना ही नहीं है क्योंकि भगवान जी साथ में है ना। तो अब भगवत गीता रीड करना चालू करता हूँ, रामायण पढ़ लेता हूँ मैं। ये पूरी स्पिरिचुअल जर्नी चालू होती है और धीरे धीरे जो भी काम कर रहा रहता हूँ उसमें मेरे को खुद कॉन्फिडेंस रहता है कि ये चीज़ कंप्लीट होगी ही होगी। क्यों? क्योंकि मेरे साथ भगवान जी हैं। सेकंड, इलेवेंथ क्लास में अमन धतरवाल करके भैया आप सभी लोग जानते होंगे, तो इलेवेंथ क्लास में फर्स्ट टाइम मैंने उनकी वीडियो देखी। उनने बोला कि आपके 95% आएंगे, चाहे कुछ हो जाए, दुनिया हिल जाए, वो हो जाए, आपके ट्वेल्थ में 95% आएंगे ही आएंगे। हमने बोला आएंगे, इलेवेंथ क्लास में 95% आएंगे। तो उन्होंने बोला था हर जगह गोद दो। तो मैं इलेवेंथ क्लास में ही पूरा कर दिया। बट मेरे पास एक छोटा वाइट बोर्ड था, वहां पे मैं छोटे से कोने में लिख देता हूँ एक लाख रुपए। और ये जब की बात है, मैं थोड़ा सा पीछे जा चुका हूँ, जब मैं दो सौ रुपये कमा रहा हूँ हफ्ते के, और मतलब कहाँ से एक लाख रुपए आएंगे कुछ नहीं पता, वो आएंगे।
यही होता है, हमारा कोर्स चलता है, हमारे पास क्लाइंट्स आते हैं और वो एक लाख की जगह हम लोग तीन लाख रुपए का उस साल में रेवेन्यू कर लेते हैं। सो, ये जो आपका सबकॉन्शियस माइंड है, मतलब बहुत ईजी लगता है कि सबकॉन्शियस माइंड में क्या है, डेली सुबह उठना है, देखना है, मेरे पास एक लैम्बोर्गिनी होगी, एक घर होगा, रात को सोना है, जब देखना है एक बार लैम्बोर्गिनी होगी, एक घर होगा, बट इस टाइप का नहीं है। सो, अब हम लोग बात आ जाते हैं कि आपको पैसे कैसे कमाने हैं। पैसे कमाने के लिए जस्ट समराइज करता हूं मैं अपनी जर्नी। पैसे कमाने के लिए आपको एक प्रोडक्ट, एक सर्विस चाहिए। आप आपके पहचान में जितने भी फैमिली मेंबर्स हैं आप सबको देख लीजिए, सबसे अमीर कौन है या फिर वो क्या सेल कर रहे हैं। कोई ना कोई कुछ एक दुकान होगी या फिर वो अपनी सर्विस दे रहे होंगे। अब सर्विस किस टाइप की होती है, आपके ज्ञान की सर्विस हो सकती है। जैसे भैया अपने ज्ञान की सर्विस दे रहे थे, थर्टी डॉलर पर आवर उनको मिल रहा था। सो, आपकी या तो सर्विस हो सकती है या प्रोडक्ट हो सकता है। प्रोडक्ट बेस्ड Business में आपकी एक बहुत हाई इन्वेस्टमेंट लगती है, तो आप लोग वो स्टार्ट नहीं कर सकते। तो आप कहाँ जा सकते हो, सर्विस बेस्ड Business में। सर्विस बेस्ड Business में बहुत सारे तरीके हैं। आप सोशल मीडिया, सबको रील डालना आता है, सबके होंगे अकाउंट, तो बहुत सारे कैफेज हैं, बहुत सारे रेस्टोरेंट्स हैं, आप उनको पिच कर सकते हो, आप एक सर्विस दे सकते हो, मैं आपका सोशल मीडिया मैनेज करूंगा या मैनेज करूंगी, वीडियो एडिटिंग, ग्राफिक डिजाइनिंग, और वहां से आप आपके करियर की स्टार्टिंग कर सकते हो। बेचा कैसे जाता है, पांच पॉइंट्स रहते हैं, बहुत सिंपल से। सबसे पहले आपको कभी भी किसी को भी कुछ बेचना है तो सबसे पहले पॉइंट आता है प्रॉब्लम। प्रॉब्लम स्टेटमेंट क्या है। अब उसकी प्रॉब्लम स्टेटमेंट है कि उसका एवरेज ऑर्डर वैल्यू नहीं बढ़ रही, फॉर एग्जाम्पल किसी कैफे की, या फिर रेवेन्यू नहीं आ रहा, तो आपको फ्री में एक सॉल्यूशन देना है, क्योंकि हम एक सब लोग जो हैं ह्यूमन साइकोलॉजी पे काम करते हैं। अगर मैं आपसे डायरेक्ट बोलूंगा कि मुझे सौ रुपए दे दो तो अरे लूट रहा है, बट आपने एक ह्यूमन साइकोलॉजी से अपना पर्सोना बहुत अच्छा बनाया, आपने उनकी हेल्प करी, और आप एक उनके हमारे दिल के एक गंदा पार्ट रहता है, एक अच्छा पार्ट रहता है, कुछ अच्छे लोग होंगे दोस्त, कुछ बुरे लोग होंगे, हैं बीसीए वाला ये, मतलब no hate to BCA example, ठीक है। सो आप सबसे पहले प्रॉब्लम स्टेटमेंट आपने ढूंढी, प्रॉब्लम स्टेटमेंट कुछ भी थी, उसका आपने फ्री में सॉल्यूशन दिया। थर्ड, आपको आपका इंट्रोडक्शन देना, आप हैं कौन, आपको आपके बारे में बताना है। फोर्थ, आपको ट्रस्ट बिल्टअप करना है। किस तरीके का ट्रस्ट, झूठ भी बोल सकते हो कि मैंने इतने करोड़ रुपए का एड चलाए, मेरे पास इतनी वो है, बहुत सारा आपने अपने कुछ भी हो सकता है, आप इतना ग्रो कर लेते हो आपका इंस्टाग्राम। तो इस तरीके से आप आपके कस्टमर्स को ट्रस्ट दिलाते हैं। और लास्ट में आता है FOMO, fear of missing out. आपको कुछ देना है कि आज मेरे पास दस क्लाइंट है, दस ही मैनेज करता हूँ, इलेवेंथ आप हो सकते हैं, और फोमो देके या फिर कॉल टू एक्शन देके आप इसको फिनिश अप कर सकते हैं। Thank you so much.